तो let's start the next chapter in the Indian economy. आज सिक्स चैप्टर हम लोग पढ़ रहे हैं और आज हम बैंक्स के बारे में पढ़ेंगे। चैप्टर इजी है, कुछ ऐसा कुछ खास कल की क्लास की तरह नहीं था, कल थोड़ी टफ क्लास थी जिसमें हम लोगों ने मॉनेटरी पॉलिसी पढ़ी थी। आज की क्लास सिर्फ बैंक्स के बारे में, कितने तरह के बैंक्स होते हैं, कौन-कौन से बैंक्स होते हैं। सिंपल मुरारी बाबू जी की कथा की तरह सुनिए बढ़िया से, ठीक है। पर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इन सब चीज़ों में से भी काफ़ी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। कल भी मैंने बात की कि बैंक्स काम कैसे करते हैं। बैंक्स आपसे पैसा ले लेंगे, ये मृणाल का मैंने उठाया है, एक मृणाल का अगर आप जानते हो कि एक वेबसाइट है, वहाँ से आप जैसे हाउस होल्ड्स, मतलब हम आप जैसे लोग हैं, वो क्या करते हैं, पैसे जाके जमा करा देते हैं बैंक्स में और बैंक्स उन सबको लोन दे देता है बिजनेसमैन को, ठीक है। ये तो मान लिया, ये तो भाग गया, पर ठीक है, इस तरह से दिखाने के लिए बता रखा है। तो ये जो बीच के लोग होते हैं उनको क्या बोलते हैं, बैंक्स, जो हमसे ले लेंगे पैसे को, डिपॉजिट करवा लेंगे और बिजनेसमैन को लोन पे दे देंगे, लैंड कर देंगे, ठीक है। तो इस ये जो बीच की इंटरमीडियरीज होती है इसको बोलते हैं फाइनेंशियल इंटरमीडियरीज, ठीक है, फाइनेंशियल इंटरमीडियरीज। ये बैंक्स भी हो सकते हैं और नॉन बैंक भी हो सकते हैं, नॉन बैंक्स फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस। आप इतना नहीं जाइए, आप तो बैंक्स मानिए कि बीच में बैंक्स होते हैं। बैंक्स दो तरह के बैंक्स होते हैं, एक कमर्शियल बैंक्स होते हैं, एक कोऑपरेटिव बैंक्स होते हैं। नाम से पता चल जाना चाहिए, कमर्शियल बैंक्स वो बैंक्स होते हैं जो, कमर्शियल का मतलब ही क्या है, प्रॉफिट कमाना, जो प्रॉफिट कमाने के लिए काम करते हैं। जो मार्केट में ऐसा नहीं है, मतलब वो सब लोगों से पैसा ले लेंगे चार परसेंट पे और चार परसेंट के बाद में वो आगे वाले किसी को लोन देंगे तो छः परसेंट पे दे देंगे, तो वो प्रॉफिट काम करने वाले कमर्शियल टाइप के। कोऑपरेटिव बैंक्स कमर प्रॉफिट मेकिंग उनका वो नहीं होता, वो मैं आप जैसे आठ दस लोग मिला के, गाँव में होता भी है ऐसा कि आठ दस लोग मिला के पैसा इकट्ठा करते हैं और किसी को सपोज करो किसी को ज़रूरत है तो उसको दे देंगे, ठीक है। उसमें प्रॉफिट का फंडा नहीं है, उसमें जस्ट किसी की आपसी में हेल्प करना, उस तरह से वो कॉन्सेप्ट चलता है। बहुत सारे ऐसे संगठन चलते हैं गांव-गांव में, महिला मित्र मंडली, पता इस तरह की कुछ कुछ चीज़ें चलती हैं जिसमें प्रॉफिट मेकिंग नहीं होता है, सब सौ सौ रुपये देते हैं और एक किसी को दस एक हज़ार रुपये की ज़रूरत है तो उसको दे देंगे, फिर नेक्स्ट मंथ सब फिर से सौ सौ देंगे, फिर दूसरे को मिल जाएगा, ऐसे ऐसे करके वो राउंड कर करके और ऐसे काम चलाते हैं। तो ये इनको बोलते हैं, ये भी बैंक्स होते हैं, मतलब बड़े लेवल पे जो काम करते हैं, इनमें भी जैसे कर, काम करते हैं उनको बोलते हैं कोऑपरेटिव बैंक्स। कमर्शियल बैंक्स वो बैंक्स होते हैं जो पैसा बड़े लेवल पे काम करते हैं, जैसे एस बी आई हो गया, आई सी आई सी आई हो गया, H D F C bank हो गया, इस तरह के बैंक जो होते हैं, एक्सिस बैंक हो गया, पंजाब नेशनल बैंक हो गया, ये शेड्यूल, ये कमर्शियल बैंक्स हैं, ठीक है। अब जो ये हम पहले बात करते हैं कमर्शियल बैंक्स की तरफ, तो ये जो कमर्शियल बैंक्स हैं ये भी चार तरह के बैंक्स होते हैं।
तीन तो आपको सिंपल लैंग्वेज से समझ में आना चाहिए। पब्लिक पब्लिक मतलब जो गवर्नमेंट के बैंक्स होते हैं। आप देखोगे, आप बाहर जाओगे, आपको दिख जाएँगे इस तरह से बैंक। जो गवर्नमेंट के जो बैंक्स आपको, जैसे मान लो एसबीआई है, वो गवर्नमेंट का है, ठीक है। बैंक ऑफ बड़ौदा है, वो गवर्नमेंट का है। आईसीआईसीआई बैंक का आप देख लो, वो तो प्राइवेट बैंक है। तो इस तरह से आपको दिख जाएँगे, कुछ गवर्नमेंट के बैंक्स मिल जाएँगे, कुछ प्राइवेट के बैंक्स मिल जाएँगे। तो कुछ प्राइवेट के बैंक्स भी होते हैं, कमर्शियल बैंक्स, और कुछ फॉरेन बैंक्स भी होते हैं, जो आपको छोटे कस्बों में नहीं दिखेंगे, बड़ी बड़ी सिटीज़ में दिखेंगे, जैसे स्टैंडर्ड चार्टेड कार, इस तरह के बैंक्स होते हैं। वो फॉरेन के बैंक्स होते हैं, मतलब वो भारत के कोई भी आ, मतलब पर्सन का बनाया हुआ बैंक नहीं है, वो बाहर की संस्थानों के द्वारा बनाए गए बैंक्स हैं, ठीक है। तो ये तो आपको तीन तो बिल्कुल क्लियर समझ में आना चाहिए। पब्लिक, जो गवर्नमेंट, पब्लिक मतलब हमेशा गवर्नमेंट की बात करते हैं, गवर्नमेंट, गवर्नमेंट के बैंक्स, प्राइवेट बैंक्स और foreign banks. Next is differential banks, ठीक है। और उस डिफरेंशियल बैंक्स में चार बैंक्स हैं, RRB, LAB, local area bank, small finance bank और पेमेंट बैंक्स, चार तरह के बैंक्स हैं, ठीक है। तो हम इसके बारे में आप एक एक करके पढ़ लेते हैं, यही है आज की क्लास में और कुछ है नहीं। बैंक के बारे में मैंने बता दिया कि आप लोगों से कम इंटरेस्ट पे ले लेगा और आगे वाले को ज़्यादा इंटरेस्ट पे दे देगा, जो इंटरेस्ट जो बीच का पैसा रहेगा वो अपने पास में रखेगा, ठीक है। सबसे पहले पढ़ते हैं सेंट्रल बैंक के बारे में। सेंट्रल बैंक वो वाला, इसको सीबीआई से कंफ्यूजन नहीं होना, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया अलग बैंक है, ठीक है, वो तो आ, मतलब कमर्शियल बैंक है वो एक तरह से। सेंट्रल बैंक हमारे केस में किसको बोलते हैं? आरबीआई को, ठीक है। तो एक तरह से सेंट्रल बैंक का क्या कॉन्सेप्ट है कि आ, हर देश में एक एक सेंट्रल बैंक होता है, ठीक है। हाँ हेलो, कुछ इश्यू है किसी को? ठीक है। तो एक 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 हर देश में एक एक सेंट्रल बैंक होता है, ठीक है। हमारे देश में कौन सा सेंट्रल बैंक है? RBI, reserve bank of India. काम क्या आरबीआई का? आरबीआई का कल ही एक सबसे इंपॉर्टेंट काम तो कल ही हम लोगों ने देखा, मॉनेटरी पॉलिसी, वही डिसाइड करता है आरबीआई, ठीक है। तो एक तरह से implementing the monetary policy, monetary policy को, हाँ हेलो, थोड़ा आप, आप अपना बंद कर लीजिए। हेलो, ये क्या हुआ? आवाज़ है ना क्लियर है? आवाज़ आ रही है ना भैया आप लोगों को? ओके ठीक है। आ, तो आरबीआई का काम एक तो इम्पोर्टेंट कल वाला हम लोगों ने देख लिया कि वो मॉनेटरी पॉलिसी को इम्प्लीमेंट कराता है। मॉनेटरी पॉलिसी को कौन डिसाइड करता है? मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी डिसाइड करती है, वो भी हम लोगों ने बात की थी कल, ठीक है।
तो ये क्या है, एक काम तो ये इसका ये है ही है। दूसरा काम क्या है कि ये दूसरे बैंक्स को गाइड करता है। अब बैंक्स जैसे कि आप, आप सपोज कीजिए, आप अगर आपको कुछ प्रॉब्लम होती है तो आप किसके पास जाते हो? आप जाते हो ना अपने पापा के पास जाते हो। इसी तरह से इन बैंक्स का पापा कौन है? आरबीआई। सारे बैंक जो भी कमर्शियल बैंक्स हैं, नॉन कमर्शियल बैंक्स हैं, सबको आरबीआई संभालता है। कुछ भी प्रॉब्लम आएगी वो आरबीआई के पास ही जाएंगे, ठीक है। उसके अलावा इशूइंग करेंसी, नए नोट वगैरह अगर कभी छापने पड़ते तो कौन छापता है? आरबीआई, ठीक है। पूरे फाइनेंशियल सिस्टम का सुपरवाइजर भी यही है, पूरा का पूरा जो हमारे देश में फाइनेंशियल सिस्टम, मतलब सारे बैंक्स वगैरह जो भी चल रहे हैं, इन सबको सुपरवाइज कौन करता है? आरबीआई। तो ये आरबीआई के काम है, ये पूछ लिए कई, पूछ लेते हैं कई बार। इसको बैंकर्स बैंक भी बोलते हैं। बैंकर्स बैंक मतलब सारे बैंक्स का ये बैंक, मतलब सारे हम लोग पैसा लेने के लिए कहाँ जाते हैं? बैंक के पास जाते हैं। पर बैंक्स को पैसा लेने के लिए कहाँ जाते हैं? बैंक्स आरबीआई के पास जाते हैं। तो ये इसलिए इसको बोलेंगे बैंकर्स बैंक, सारे बैंकर्स का भी ये बैंक है, ठीक है। तो उसके पास में जाते हैं, ठीक है। तो एक तरह से ये इसके फंक्शंस हैं सेंट्रल बैंक के। सेंट्रल बैंक मतलब आरबीआई, ठीक है। अब आपके पास में कोई सीबीआई का कुछ आपको लगे सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया, तो उसको कंफ्यूज मत हो जाना कि ये तो आरबीआई है, यही सेंट्रल बैंक, ऐसा नहीं, वो सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया है, ये सेंट्रल बैंक है। I hope ये क्लियर होगा आपको। नेक्स्ट हम लोग पढ़ेंगे कमर्शियल बैंक्स। मैंने बताया था अभी कमर्शियल बैंक का मकसद क्या है, पैसे कमाना। चार तरह के, के होते हैं, ठीक है, पब्लिक, प्राइवेट और फॉरेन की और डिफरेंशियल वाले, ठीक है। किसके अंडर बनाए गए थे कमर्शियल बैंक? सारे के सारे आ, आ, बैंक, बैंकिंग कंपनीज एक्ट आया 1956 में, ठीक है, उसके अंडर सारे के सारे बैंक आते हैं, ठीक है। इन सारे बैंक्स में, सारे कमर्शियल बैंक्स जितने भी हैं, आप, आप ही कई, कई बैंक्स के नाम तो आपको भी पता होगा, आपके आजू बाजू में होगा, आपका अकाउंट भी होगा। इन सारे बैंक्स में से मान लो 50 बैंक है पूरे इंडिया में कमर्शियल बैंक्स जो कंपनीज एक्ट के अंडर, अंडर आते हैं, उनमें से कुछ ऐसे बैंक, चुनिंदा बैंक है जो आरबीआई के, आरबीआई एक्ट आया था, आरबीआई एक्ट 1934, उसके शेड्यूल 2 में, मतलब उसके आरबीआई के एक्ट के अंदर उन बैंक्स का नाम लिखा हुआ है। उन बैंक्स को कहते हैं शेड्यूल कमर्शियल बैंक्स, मतलब शेड्यूल लग जाता है उनके आगे क्योंकि सेकंड शेड्यूल में आया। तो आपको क्लियर हो जानी चाहिए बात। बहुत सारे कमर्शियल बैंक्स हैं, उन कमर्शियल बैंक्स में से कुछ बैंक्स हैं, मान लो 10 बैंक्स हैं, पूरे बैंक कमर्शियल बैंक्स 50 थे, उनमें से 10 कमर्शियल बैंक्स हैं जिनका आरबीआई के एक्ट में भी नाम आता है, आरबीआई के एक्ट में भी नाम आता है, तो इसलिए उनको बोलते हैं। तो कौन से शेड्यूल में आता है? कोई भी एक्ट आता है तो शेड्यूल्स में आता है, जैसे अपने बुक्स में चैप्टर्स में आता है ना, chapter 1, chapter 2, chapter 3, इसी तरह से कोई एक्ट या बिल आता है तो उसमें शेड्यूल्स होते हैं, schedule 1, schedule 2, schedule 3। तो उसके शेड्यूल 2 में यानी चैप्टर 2 में जो बैंक्स का नाम है अब उसको शेड्यूल बोलते हैं, इसलिए उसमें जो उस शेड्यूल में जो जो बैंक्स का नाम आएगा उसको बोलेंगे शेड्यूल बैंक्स या शेड्यूल कमर्शियल बैंक्स, ठीक है। I hope यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। कमर्शियल बैंक्स को हम लोग तीन भागों में बांट सकते हैं, public sector banks, private sector banks and foreign banks, जो अब बात कर चुका हूँ मैं। डिफरेंशियल बैंक्स एक चौथा पार्ट है इसका। डिफरेंशियल बैंक के भी चार पार्ट हम लोगों ने बात कर रहे हैं। रीजनल रूरल बैंक आरआरबी 1975 में इसको स्टेब्लिश किया गया। प्रॉब्लम क्या हुई कि जो ये बड़े-बड़े बैंक्स थे ये गाँव में जाके काम नहीं करना चाहते थे। ये बोलते थे कि यार वहाँ पे तो ज़्यादा प्रॉफिट नहीं मिलेगा, गाँव के लोग इतना डिपॉजिट भी नहीं करते ना, पैसा वैसा इतना कहाँ डिपॉजिट करते हैं, वो अपने पास में ही रखते हैं जो कमाते हैं। तो ये लोग गाँव वाँव में जाके, पर गाँव में ज़रूरत तो है बैंक की, वहाँ पे उनको लोन लेने की भी ज़रूरत है गाँव वालों को। कभी-कभी कोई फसल, अ, मतलब के लिए लोन लेना पड़ सकता है, कोई चीज़ कुआँ खोदने के लिए, कोई कुछ और भी चीज़ें होती हैं जिनके लिए उनको लोन की ज़रूरत है, या उनका छोटा-छोटा पैसा है वो डिपॉजिट करने के लिए भी ज़रूरत है। बट ये बड़े-बड़े बैंक्स इतने जाते नहीं थे। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 1975 में क्या किया कि एक नए कमर्शियल बैंक्स की स्थापना की, जिसको बोला आरआरबी, रीजनल रूरल बैंक, ठीक है। ये सिर्फ गाँव में ही काम करेगा, ठीक है। तो ये जाके गाँव में काम करता है। तो बस ये आप समझ लीजिए, इस डिफरेंशियल बैंक क्यों हुआ ये। डिफरेंशियल मतलब जो थोड़ा लीक से हटके है। ये ऊपर वाले बैंक थे ना, ये कहीं पे भी अपनी ब्रांच खोल सकते हैं, गाँव में, शहर में, जहाँ इनकी मन करे वो करेंगे। पर रीजन आरआरबी ऐसे नहीं होते, आरआरबी रूरल एरियाज में ही अपनी ब्रांच खोलेंगे, इसलिए इसको डिफरेंशियल बैंक बोले। ये अलग तरह के बैंक है जो सिर्फ गाँव में पाए जाते हैं, गाँव के लिए पाए जाते हैं। ऐसा नहीं कि आपके गाँव के अंदर होगा, वो कोई तहसील में होगा आजू बाजू की में, पर वो गाँव को एग्रीकल्चर के लिए कुछ लोन देना हो या पैसा देना हो या आप लोगों का इस तरह के एग्रीकल्चर से रिलेटेड एक्टिविटीज़ के लिए कुछ भी आपको लोन वोन चाहिए तो इनसे ले सकते हैं, ठीक है। हर जगह नहीं मिलेंगे, कुछ कुछ जगह मिलेंगे। ये एक तरह से आर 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 बी में किसका, जैसे पब्लिक सेक्टर बैंक्स पूरे गवर्नमेंट के होते हैं, प्राइवेट सेक्टर बैंक्स पूरे प्राइवेट सेक्टर के होते हैं, उसमें सारा का सारा मालिक से लेके सब कुछ प्राइवेट कंपनी होती है। इसी तरह से आरआरबी में तीन जने मिलके ये बैंक को बनाते हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट उसमें पचास परसेंट हिस्सेदारी होती है उसकी, मतलब वो पचास परसेंट मालिकाना हक किसका है, सेंट्रल गवर्नमेंट का। स्टेट गवर्नमेंट का उसमें पंद्रह परसेंट होता है। और कमर्शियल बैंक, कोई भी एक कमर्शियल बैंक हो सकता है, जैसे एसबीआई बोला, एसबीआई बोल रहा है कि मैं दस आरआरबी खोलूँगा, दस रीजनल रूरल बैंक खोलूँगा, तो दस रीजनल रूरल बैंक वो बोल रहा है कि जब सपोज करो वो महाराष्ट्र में खोलना चाहता है दस रीजनल रूरल, तो वो बोलेगा ठीक है, तो पर महाराष्ट्र गवर्नमेंट को भी एग्री करना चाहिए, तो महाराष्ट्र उस गवर्नमेंट उसमें पंद्रह परसेंट हिस्सेदारी होगी, एसबीआई की उसमें थर्टी फाइव परसेंट हिस्सेदारी होगी और सेंट्रल गवर्नमेंट की उसमें पचास परसेंट हिस्सेदारी होगी। ऐसे कोई दूसरा बैंक भी खोल सकता है, जैसे एसबीआई का नाम लिया मैंने, ऐसे कोई भी खोल सकता है और बैंक्स भी खोल सकता है। तो ये है इसमें टोटल मिला के one ninety six R R B establish हो गए। नंबर इतना कोई ज़रूरी नहीं है, ये 2005 तक का ही नंबर है, आप लेटेस्ट नंबर देख सकते हो, ज़्यादा कोई इंपॉर्टेंट नंबर नहीं है।
अच्छा, इसमें और भी लिखा हुआ है ऐसे, from 2005 onward government started merging. अभी क्या था, ये छोटे छोटे बैंक्स बन गए थे इधर उधर, तो इनको मॉनिटर करना और इस तरह से बड़ा डिफिकल्ट हो रहा था। बहुत सारे बैंक्स खुल गए, 196 खुल गए। तो धीरे धीरे गवर्नमेंट ने क्या किया, दो दो तीन तीन बैंक्स को मिला मिला के मर्जर, मर्जर मतलब दो तीन आरआरबी को मिला मिला के इनको 196 को कम कर करके 82 कर दिया। अभी भी जैसे, अ, बहुत सारे बैंक्स का मर्जर चल रहा है ना, मिला देते हैं बड़े बैंक, छोटे छोटे बैंक्स को मिला के बड़ा बैंक बना देते हैं। तो इस तरह से आरआरबी की बात समझ में आ गई आपको। इसी तरह से दूसरे होते हैं लोकल एरिया बैंक्स। कोई एक लोकल एरिया के लिए बैंक बनेगा, ठीक है, आपका एक पर्टिकुलर एरिया के लिए सब कुछ। ये 1996 में इंट्रोड्यूस हुआ था। प्राइवेट सेक्टर अपना एक लोकल एरिया बैंक खोल सकता है, ठीक है, कोई भी प्राइवेट सेक्टर, ठीक है। प्रॉफिट कमाने के लिए बने, सिंपल सी बात है। चार लोकल एरिया बैंक है, चारों के चारों साउथ इंडिया में। थोड़ा नंबर वंबर आप लोग देखते रहना, चार पाँच जो भी है, मेरे हिसाब से तो अभी चार ही है, उससे ज़्यादा कोई फ़र्क पड़ता नहीं एग्जाम के हिसाब से तो। फिर नेक्स्ट है स्मॉल फाइनेंस बैंक्स। ये क्या करते हैं, छोटी छोटी इंडस्ट्रीज़ को, आप देखो गांव वालों को, बड़े बड़े बिजनेसमैन वगैरह के लिए तो कमर्शियल बैंक्स है जो शहरों में है, छोटे छोटे एग्रीकल्चर के लिए आरआरबी बना दिए गए। पर छोटी छोटी जो कुटीर उद्योग है, छोटे छोटे उद्योग है, छोटी छोटी इंडस्ट्रीज है, उनको माइक्रो इंडस्ट्रीज को या अनऑर्गेनाइज सेक्टर को, उनको, उनको भी तो कहीं से पैसा चाहिए, उनको लोन चाहिए, सब कुछ चाहिए। तो इसके लिए गवर्नमेंट ने स्मॉल फाइनेंस बैंक्स की स्थापना की। तो micro industries, farmers, unorganised sector के लिए इन्होंने स्टार्ट किया small finance bank. And next category is payment banks, जो अभी लेटेस्ट वाली है, जैसे एयरटेल पेमेंट बैंक और इस तरह के ऐड आते रहते हैं, आप देखोगे ना टीवी पे, या पोस्ट, पोस्ट ऑफिस वालों ने खोला है पोस्टल पेमेंट बैंक। ये छोटे छोटे बैंक्स होते हैं। ये क्या करते हैं, ये जैसे कि आपसे आप बोलोगे कि एयरटेल में, एयरटेल पेमेंट बैंक में मेरा खाता खोलना है, इसके लिए आपको जाना वाना नहीं है, आपके मोबाइल से खुल जाता है सब कुछ। ऐसा सोचो कि पेटीएम टाइप का कॉन्सेप्ट है एयरटेल पेमेंट बैंक और इस तरह के पेमेंट बैंक, और भी बहुत सारे हैं, मतलब अभी मैं लिस्ट तो यहाँ पे नहीं डाला, मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ आपको। जैसे एयरटेल पेमेंट बैंक हो गया, तो उसमें क्या है, उसमें पर आप एक लाख रुपए तक के उसमें जमा करा सकते हो, ठीक है। उसमें एक कैप है कि ओनली डिपॉजिट आप एक लाख तक करा सकते हो, ठीक है। और उसके लिए वो आपको क्या करेगा, एक एटीएम भी दे देगा, कोई दिक्कत नहीं, आप डेबिट कार्ड ले लो उससे, कोई दिक्कत नहीं है, मोबाइल बैंकिंग दे देगा, और एक लाख में आपको जब निकालना हो तो पैसे निकाल लेना, जैसे बैंक करता है वैसे के वैसे करेगा। पर बैंक में आप कितना भी डिपॉजिट कर सकते हो, पेमेंट बैंक्स में ऐसा नहीं होता, एक लाख से ऊपर नहीं हो सकता। एक और अंतर है इन दोनों में कि बैंक में से आप लोन भी ले सकते हो, पेमेंट बैंक लोन नहीं देता।
कभी भी। वो इतना पैसा ही नहीं है उसके पास में कि लोन देगा, तो इसलिए पेमेंट बैंक्स को लोन नहीं देते, ठीक है। Can not apply for loans, you can not apply for loans. Second thing कि क्रेडिट कार्ड भी इश्यू नहीं करता payment banks, loans and credit card नहीं देगा। क्रेडिट कार्ड में क्या इशू है? क्रेडिट कार्ड ऐसे होता है कि जैसे आपकी लिमिट है दो लाख की, तो आप दो लाख तक का कभी भी विड्रॉ कर सकते हो और उसको ए-, एक महीने बाद में दे दोगे बैंक को। ऐसे होता है ना, क्रेडिट कार्ड का मतलब ये होता है कि डेबिट कार्ड का मतलब होता है आपके अकाउंट में जितना पैसा है वही आप निकाल सकते हो। क्रेडिट कार्ड का मतलब ये नहीं, उल्ट, उसका उल्टा होता है। वो बोलता है कि नहीं आपके अकाउंट का कोई हमको कोई इशू नहीं है, आप निकाल लो, पहले पैसा निकाल लो और बाद में चुकता कर देना, इसलिए बोलता है क्रेडिट, आप क्रेडिट पे ले रहे हो उसको, ठीक है। तो पेमेंट बैंक बोलता है डेबिट में हमको कोई दिक्कत नहीं है, आपका एक लाख है आप कभी भी निकालो। क्रेडिट कार्ड में कैसे दे सकता हूँ आपको? क्रेडिट कार्ड नहीं दे सकते हम लोग, क्योंकि हम तो एक लाख तक का पैसा लेते हैं, हम उस छोटे बैंक से हम क्रेडिट कार्ड देने लग गए तो हमारी हालत ख़राब हो जाएगी। तो इस तरह से आप समझिए। तो ये सारे के सारे चार बैंक जो आए, ये डिफरेंशियल बैंक्स बोलते हैं इसको, ये थोड़े अलग तरह के बैंक्स हैं। आरआरबी सिर्फ गाँव वालों के लिए काम करेगा, लोकल एरिया बैंक एक पर्टिकुलर लोकल एरिया के लिए काम करेगा, प्राइवेट प्लेयर्स चला देंगे इसको। फाइनेंस, स्मॉल फाइनेंस बैंक क्या करते हैं कि छोटी छोटी इंडस्ट्रीज को लोन देने के लिए काम करें, ये बड़े बड़े को नहीं देंगे, ध्यान रखना। सेम आरआरबी में अगर आप बड़ी बड़ी इंडस्ट्री और आप बोलो कि मैं आरआरबी में जाके बोलो कि मेरे को तो लोन चाहिए, तो वो मना कर देंगे, भाई एग्रीकल्चर से रिलेटेड कुछ काम है तो बताओ, ठीक है। सेम पेमेंट बैंक का एक है कि वो एक लाख से ज़्यादा डिपॉजिट नहीं लेगा, डेबिट कार्ड दे देगा, क्रेडिट कार्ड नहीं देगा, सिंपल सा लॉजिक, लोन भी नहीं देगा, ठीक है। ये चार हैं। अभी होलसेल होलसेल बैंक भी आ रहे हैं नए वाले, तो अभी उसके बारे में आप लोग देखना चाहो तो आप देख लेना। होलसेल बैंक्स बोलते हैं उसको, अभी गवर्नमेंट, आरबीआई इंट्रोड्यूस करने वाला है उसके बारे में, ठीक है। तो ये इनको डिफ्रेंशिएटेड बैंक बोल सकते हैं। और normal banks, normal commercial banks ये तीन तरह के होते हैं, पब्लिक, प्राइवेट और फॉरेन। डिफरेंशियल का मतलब समझ में आना चाहिए आपको, जो लीक से हटके बोल होता है उसको डिफरेंशियल बोलते हैं, ठीक है। Okay, next is cooperative banks, जो बताया था मैंने, इनका प्रॉफिट मेकिंग नहीं होता इनका एम। ये तो मतलब बस कुछ संस-, कुछ लोग मिला के और एक बैंक खोल लेंगे, कुछ संस्थाएँ मिला के एक बैंक खोलेंगे, और जैसे मैं आप अभी, अभी जो क्लास में जितने लोग हैं हम लोग मिलके एक बैंक खोलते हैं, ठीक है। और उसमें क्या करेंगे, हर महीने में एक एक हज़ार रुपये सबसे ले लेंगे और एक लास्ट एक एक करके दस जने करेंगे तो एक, एक एक हज़ार के हिसाब से दस हज़ार हो जाएगा। दस हज़ार जिसको ज़रूरत है वो दस हज़ार रुपये ले जाएगा। फिर अगले महीने फिर से एक एक हज़ार कर, कर देंगे, फिर जिसको ज़रूरत होगी वो ले जाएगा। तो इस तरह के cooperative profit making is not there है, ठीक है। तो ये सोसाइटी में मतलब एक तरह से होता है ना कि हम लोग पहले की मूवीज में नहीं दिखाते कि नॉर्मली एक बंदा जाता था लाला के पास में, परेशान होता था, लाला मेरे को पैसा दे दे, ये वो और वो, उसके सब कुछ लूट लेता था, गहना लूट लेगा, ज़मीन जायदाद सब लूट लेगा, वो सब कुछ। तो उससे तो बचने का है ना, दस लोग दस दोस्त मिलके थोड़ा थोड़ा पैसा लगा रहे हैं और जिसको ज़रूरत है उसको मिल जाएगा। तो these are the cooperative bank. पर आपको अनऑफिशियली तो कुछ भी चला सकते हो आप, पर ऑफिशियली ये संस्था को अगर रजिस्टर करना है तो स्टेट गवर्नमेंट्स में हर कोऑपरेटिव बैंक्स के लिए एक एक लॉ है, तो स्टेट गवर्नमेंट के लॉ के अंडर रजिस्टर करना पड़ता है। जैसे अपनी UPAY संस्था है तो NGO तो आप ऐसे तो आप खोल सकते हो, पर आपको रजिस्टर्ड NGO होने के लिए महाराष्ट्र का जो सोसाइटी एक्ट है उसके अंदर रजिस्टर कराना पड़ेगा। Same is for cooperative banks. If you want to register your cooperative bank then you have to go with state government's act, ठीक है, कोई भी स्टेट गवर्नमेंट जिसमें आप होगे, ठीक है। तो एक तरह से सोसाइटी के वेलफेयर के लिए काम करते हैं कोऑपरेटिव बैंक्स, ठीक है। तीन तरह के कोऑपरेटिव बैंक्स होते हैं, ठीक है, तीन तरह के कोऑपरेटिव बैंक्स होते हैं, थ्री लेयर के होते हैं एक तरह से। स्टेट लेवल पे कुछ बैंक्स होते हैं कोऑपरेटिव बैंक्स, इनको स्टेट कोऑपरेटिव बैंक्स बोलते हैं। फिर दूसरे होते हैं डिस्ट्रिक्ट लेवल के कोऑपरेटिव बैंक्स, तीसरे होते हैं प्राइमरी एग्रीकल्चर कोऑपरेटिव बैंक जो विलेज लेवल पे कोऑपरेटिव बैंक्स होते हैं। इतना ज़्यादा जाने की ज़रूरत है नहीं वैसे, ठीक है। अभी तक आपको बैंक्स की सारी कहानी समझ में आ जानी चाहिए। बैंक्स दो तरह के होते हैं, एक कमर्शियल जो पैसा कमाने के लिए काम करते हैं, एक जो नॉन, एक तरह से नॉन कमर्शियल बोल दो जो पैसा नहीं कमाने के लिए काम करते हैं, उनको कहते हैं कोऑपरेटिव बैंक्स। कमर्शियल जो होते हैं वो चार तरह के होते हैं, पहला public, second private, third foreign and fourth differentiated. Differentiated भी अभी तक के चार तरह के आए हैं, तो उनमें आपको आरआरबी आ गया, स्मॉल फाइनेंस बैंक आ गया, लोकल एरिया बैंक आ गया and fourth is payment bank, ठीक है। तो यहाँ तक आपके क्लियर हो जाना चाहिए, अभी तक बैंक का आपको क्लियर हो जाना चाहिए चीज़ें। अब आती है कुछ ऐसी संस्थानें हैं जो बैंक्स नहीं है, ठीक है, पर बैंक की तरह एक्ट करती है। वो आपसे बैंक का काम क्या है, बैंक का काम याद रखना हमेशा, मैं बार बार में ये चीज़ बोल रहा हूँ, बैंक का काम है पैसे आपसे लेना और वापस से पैसे को लोन में देना या आप जब मांगोगे आपको देना, ये बैंक का काम, ठीक है। अभी तक की जो भी सारी चीज़ें थी ऊपर वाले वो उसी तरह से सारी चीज़ें थी। ये जो नॉन बैंकिंग सिस्टम होता है वो आपसे पैसा वैसा कुछ नहीं लेता, ठीक है। जैसे आपको घर बनाना, तो आपको घर बनाने के लिए आप घर बनाने के लिए एसबीआई के पास जाओगे, एसबीआई भी लोन दे देगा, है ना। पर एसबीआई एक बैंक है, उसके पास बहुत सारा पैसा इधर उधर से आ रहा होगा और वो उनको आपको दे देगा, ठीक है। पर गवर्नमेंट ने कुछ ऐसी संस्थानें बना दी जो पर्टिकुलरली यही काम करती हैं वो, और उनमें जो पैसा आता है वो गवर्नमेंट देगी या कहीं और से देंगी, एक तरह से, इस तरह से। तो इनको बोलते हैं non banking financial institutions, NBFIs, ठीक है।
इनको ऐसे ही लैंग्वेज में हम स्पेशलाइज्ड बैंक भी बोलते हैं और ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस भी बोलते हैं। ये क्या करते हैं, स्पेशलाइज्ड बैंक का मतलब होता है जैसे आप एसबीआई के पास जाओगे तो होम लोन भी दे देगा, कार लोन भी दे देगा, आपको इंडस्ट्री है तो इंडस्ट्री का भी लोन दे देगा। ये चार ऐसे बैंक्स हैं जो सिर्फ पर्टिकुलरली जो काम के लिए बने हैं उन्हीं को ये लोन देंगे और किसी चीज़ के लिए लोन नहीं देंगे, ठीक है। तो ये स्पेशलाइज बैंक्स इसलिए बोलते हैं इनको क्योंकि एक स्पेशल काम के लिए बैंक आपको लोन देगा, जिसमें चार बैंक है। एग्जिम है, नाबार्ड आपने नाम सुना होगा, national bank for agriculture agricultural and rural development, NHB national housing bank and SIDBI SIDBI. ये चार बैंक है जो पर्टिकुलरली इसको ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन भी बोलते हैं और स्पेशलाइज बैंक भी बोलते हैं, ठीक है। तो सबका काम आपको समझ में आ जाना चाहिए। एग्जिम बैंक क्या करता है, एक्सपोर्ट और इंपोर्ट से रिलेटेड कुछ भी आपको असिस्टेंस चाहिए कि फॉरेन कुछ आपके पास चीज़ें हैं उनको एक्सपोर्ट करता है, करते हो आप नॉर्मली, तो उससे रिलेटेड आपको कुछ लोन चाहिए, ठीक है, तो ये आपकी हेल्प करेगा, या इंपोर्ट से रिलेटेड कुछ काम है, ठीक है। सिर्फ इसी काम, इसी चीज़ में मान लो मेरे पास में कुछ प्याज है और प्याज को मैं महाराष्ट्र पहुंचाना चाहता हूँ और मेरे को चाहिए लोन कि भाई मैं प्याज इतना इतना केजी सौ क्विंटल प्याज है मेरा, सौ क्विंटल बनाने के लिए मेरे को बीज वीज चाहिए, उसके लिए मैं लोन लेना है मेरे को, और मैं एग्जिम बैंक के पास चला जाऊँ, एग्जिम बोलेगा कि नहीं अभी तुम जाओ घर पे, अभी तुमको लोन नहीं मिलेगा, ये हमारा काम है। आपका प्याज क्या एक्सपोर्ट के लिए जा रहे हो, एक्सपोर्ट मतलब निर्यात के लिए जा रहा है क्या, या मैं बोलूँगा नहीं वो तो महाराष्ट्र जा रहा है, तो आप जाओ घर पे, आप कोई दूसरे बैंक से ले लो। फिर अगर मैं, मेरा प्याज अगर अफ्रीका जाता है तो फिर मैं बोलूँगा हाँ मेरा प्याज अफ्रीका जाने वाला है, एक्सपोर्ट में काम आएगा, तो मेरे को इसलिए लोन दो। तो इस तरह का काम करता है एग्जिम, ठीक है। दूसरा नाबार्ड, नाम से ही आपको समझ में आ गया, national bank for agriculture and rural development. Agriculture से रिलेटेड और रूरल डेवलपमेंट, गाँव में कोई भी इंडस्ट्री वगैरह होती है उनसे रिलेटेड कुछ अगर बैंक आपको लोन चाहिए तो ये देगा। नेशनल हाउसिंग बैंक, अगर कुछ बहुत सारी आ, बहुत सारी संस्थाएँ ऐसी हैं, एन बी एफ सीज भी हैं या जो भी हम बोलें, कुछ फाइनेंशियल कंपनीज हैं जो हाउसिंग लोन देती है आपको। आपके पास फ़ोन भी आता होगा सर हाउसिंग लोन ले लो, या इस तरह की चीज़ें आती हैं, तो उनको ये रेगुलेट करता है नेशनल हाउसिंग बैंक और उनमें पैसा देता है। अब मैं थोड़ा सा और डिटेल में नीचे है वैसे, वो सिडबी, सिडबी नॉर्मली आपको जैसे एक तरह से ये बात होएगी कि भाई स्मॉल इंडस्ट्री नाम से समझ में आ गया, कुछ स्मॉल इंडस्ट्री आपकी है। गवर्नमेंट ने डिफाइन कर रखा है भाई, एमएसएमई में डिसाइड कर रखा है कौन माइक्रो है, कौन स्मॉल है, कौन कौन लार्ज इंडस्ट्री है। तो वो टर्नओवर के हिसाब से देख के वो बता देगा कि आप किस तरह की इंडस्ट्री हो, तो उसी तरह से हेल्प करता है। यहाँ पे मैंने इनका एक चार्ट बना दिया, आप चार्ट भी देखोगे उतना काफ़ी है। सबकी फुल फॉर्म है, कैसे कैसे स्टार्ट हुए, एग्जिम बैंक सबसे पहले, फिर नाबार्ड, फिर एनएचबी स्टार्ट हुआ, फिर ये हुआ। इनके हेडक्वार्टर्स आप देख सकते हैं, स्टार्टिंग के दो के मुंबई है, फिर दिल्ली है, फिर लखनऊ है सिडबी का, ठीक है। यहाँ पे मैंने एमडी या सीएमडी जो भी इसका अभी सबसे बड़ी पोस्ट पे उनके नाम लिख दिए। ये पूछे जाते हैं क्योंकि कई बार एग्जाम में हो सकता है कि आपका एग्जाम जब तक हो ये चेंज हो जाए, तो ये आपकी जिम्मेदारी है, हमेशा नाम को अपडेट करते रहें, ठीक है। और रिकमेंडेड बाय, अगर ये चीज़ें खुली हैं, ये सारी चीज़ें स्टार्ट हुई हैं, तो कोई ना कोई कमेटी बनी होगी जिसके आधार पे ये सब स्टार्ट हुआ। तो एग्जिम का कोई ऐसी कमेटी नहीं थी, सिडबी की ऐसी कोई कमेटी नहीं थी, बट नाबार्ड को स्टार्ट करने के लिए शिवा रमन कमेटी थी, बी शिवा रमन, और एनएचबी को स्टार्ट करने के लिए कौन सी रंगाराजन कमेटी आई थी। एक तरह से एक इनके बाद में स्टार्ट हुई। इनके मालिक कौन कौन है? पहले वाला एग्जिम बैंक का हंड्रेड परसेंट गवर्नमेंट मालिक है, नाबार्ड का हंड्रेड परसेंट गवर्नमेंट मालिक है, एनएचबी का हंड्रेड परसेंट गवर्नमेंट मालिक है, और सिडबी का एक मालिक नहीं है, बहुत सारी कंपनीज है। आईडीबीआई, देखो इसके आईडीबीआई तो इसके नाम में ही था, मतलब ये पहले आईडीबीआई ने बैंक ने स्टार्ट किया था, और उसके बाद में एलआईसी, एसबीआई, ये सारे इसके मालिक हैं। सबके पहले अलग अलग मालिक थे, अभी गवर्नमेंट ने हंड्रेड परसेंट टेक ओवर कर लिया। पहले नाबार्ड में भी आरबीआई भी थोड़ा बहुत मालिक था, अब बोलोगे सर आरबीआई और गवर्नमेंट तो एक ही है, नहीं, ध्यान रखना ये थोड़ा थोड़ा इनमें आ, कौन ओनरशिप लेता है उस पर बहुत डिपेंड करता है। एनएचबी पहले आरबीआई के अंडर था हंड्रेड परसेंट, अभी गवर्नमेंट ने पूरा पूरा उसको खरीद लिया, ठीक है। तो आपको तो सिंपल हो गया, सब सब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की है सिडबी के अलावा। एम सबका मैंने पहले बता दिया कौन क्या काम आता है, ठीक है। ओके, थैंक यू. क्लास तो यहीं पे ख़त्म होती है, फटाफट क्विज करते हैं। आज की क्विज बहुत अच्छी है भैया ना, क्वेश्चंस अच्छे हैं और आपको सोच समझ के आंसर देने। अच्छा कुछ पूछ रहे थे फिर उसमें थर्ड पर्सन इंटरेस्ट देना पड़ता है ना सर, मेरे को कुछ समझ में नहीं आया क्या बोलना चाह रहे हो आप। किसी का कोई डाउट है? नहीं है तो आगे चलते हैं। क्लास तो सिंपल ही थी आज की, कोई ज़्यादा डिफिकल्ट क्लास नहीं है, बट आप लोगों को ये चीज़ें समझनी पड़ेंगी। दस ही क्वेश्चन है तो स्टार्ट करते हैं। Monetary policy is a regulatory policy by which the dash और monetary authority of a country control the supply of money, availability of bank credit, cost of money, that is the rate of interest. कौन मॉनेटरी पॉलिसी को कंट्रोल करता है?
And answer is simple, central bank, which is RBI in our case. Second, which of the following counts under SLR? SLR के अंदर क्या क्या आता है? Statutory liquidity ratio, reserve, cash, gold, government approved securities और all of the above. Answer is all of the above. मैंने बताया था कल भी, कैश के टर्म्स में भी रख सकते हो, गोल्ड में। सी आर आर सिर्फ कैश के टर्म्स में रख सकते हो, एस एल आर आप कैश में, गोल्ड में और गवर्नमेंट सिक्योरिटीज तीनों में रख सकते हो। ये यूपीएससी में पूछा हुआ क्वेश्चन है वही सेकंड वाला, ठीक है। Which of these is not monetary policy tool? इनमें से कौन सा मॉनेटरी पॉलिसी टूल नहीं है? Liquidity adjustment facility L A F, open market operations, balance accounts, reserve requirements. Reserve का मतलब आप समझ में आना चाहिए, C R R S L R की बात हो रही है एक तरह से, उसमें रिजर्व आता है ना। आंसर is C, same, ये भी यूपीएससी में पूछा हुआ क्वेश्चन है, अगर आप कर पा रहे हो तो very good. Fourth question, if RBI increases repo rate, अगर आरबीआई ने रेपो रेट बढ़ा दिया तो इकोनॉमी पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा? रेपो रेट बढ़ाया है तो लिक्विडिटी बढ़ेगी, लिक्विडिटी डिक्रीज होगी, लिक्विडिटी एक ही स्तर पे रहेगी और इनमें से कोई नहीं। देखो रेपो रेट बढ़ाया उसने तो रेपो रेट बढ़ाया तो मतलब अब बैंक्स को क्या करना पड़ेगा? बैंक्स को ज़्यादा, बैंक्स क्या करती है, बैंक जाती है आरबीआई के पास में पैसा लेने के लिए। तो ऐसे सोचा करो, कुछ एक, एक परसेंटेज सोच लिया करो। पहले वो पाँच परसेंट पे था, अब बैंक को वो बोलेगा रेपो रेट अब छः परसेंट है तो छः परसेंट पे ले जा, तो ऑब्वियसली उसको ज़्यादा पैसा देना पड़ेगा ना उस चीज़ के लिए, तो मार्केट में पैसा कम हो जाएगा, तो लिक्विडिटी क्या होती है, डिक्रीज होती है। आंसर is B, UPSC में आया question. And increase in the bank rate, bank rate बढ़ा दिया, बैंक रेट मतलब जो लॉन्ग टर्म में लोन देते हैं, indicate that market rate of interest is likely to fall. अगर बैंक रेट बढ़ाया तो इसका क्या इंपैक्ट पड़ेगा? मार्केट रेट, मार्केट रेट वो रेट होती है जिस पे बैंक्स दूसरे बैंक्स को, दूसरे इंडस्ट्रीज वगैरह को लोन देते हैं। जैसे एसबीआई, अ, कुछ इंडस्ट्रीज को लोन देगा, that is market rate एक तरह से। तो market rate of interest is likely to fall. अगर बैंक रेट आरबीआई ने जो लोन दिया है वो महँगा कर दिया, उसकी रेट बढ़ा दी, तो क्या मार्केट रेट कम हो जाएगी? Central bank is no longer making loan to commercial banks, central bank is following an easy money policy, या central bank is following a tight money policy.
इजी और टाइट का मतलब ये थोड़ा सा पता रहना चाहिए आपको। देखो ये यूपीएससी 2013 का क्वेश्चन है, आपको सिंपल सी बात है, कभी भी ऐसा क्वेश्चन आए तो आंसर तुम्हें तो सी और डी में से ही होगा ना यार, दोनों अपोजिट हैं तो एक तो आंसर सही होना ही, ठीक है। तो जब बैंक्स, आरबीआई ने बैंक्स को लोन देता है वो महँगा कर दिया, तो आरबीआई आगे वाला बैंक भी क्या करेगा, जब वो कोई उसके पास में पैसा लेने आएगा तो उसको भी तो महँगा ही देगा ना। तो मार्केट रेट कैसे कम हो सकती है, मार्केट रेट तो बढ़ेगी उसके बाद में अगर उसने बढ़ाया। तो एक तरह से सेंट्रल बैंक क्या कर रहा है, टाइट मॉनेटरी पॉलिसी करता है। टाइट मतलब हमेशा होता है कि चीज़ों को ज़्यादा कंट्रोल करना, है ना, मार्केट को टाइट का मतलब ये होता है, और ईजी का मतलब होता है मार्केट में बहुत सारा पैसा निकाल देना, और टाइट का मतलब होता है हमेशा बहुत सारा पैसे को एब्जॉर्ब कर लेना, मतलब लिक्विडिटी को कम कर देना। आंसर इज डी, 2013 का क्वेश्चन है। ओपन मार्केट ऑपरेशन को क्या बोलते हैं, क्या होता है बताइए। Borrow by the schedule banks from RBI, lending by the commercial banks to industry and trade, purchase and sale of government securities by RBI, और none of the above. Open market operations कल बताए थे आप लोगों को। Answer is simple C, UPSC 2013 का क्वेश्चन है। ओपन मार्केट ऑपरेशंस क्या होता है, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को बेचना और खरीदना ही तो होता था ओपन मार्केट ऑपरेशंस, ठीक है। वही डिस्कनेक्ट हो जाए तो वापस से कनेक्ट कर लेना, चार ही क्वेश्चन बचे। RBI reduces SLR, statutory liquidity ratio को कम कर दिया बाय 50 बेसिस पॉइंट। 50 बेसिस पॉइंट ये आरबीआई इसी तरह से यूज करता है। 50 बेसिस 100 बेसिस पॉइंट मतलब एक परसेंट, 50 बेसिस पॉइंट मतलब आधा परसेंट, पॉइंट फाइव परसेंट उसने कम कर दिया एसएलआर को। तो इनमें से क्या फर्क पड़ेगा, इकोनॉमी पे क्या फर्क पड़ेगा? इंडिया की जीडीपी ग्रोथ बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। Foreign institution investment investors may bring more capital into our country. Foreign वाले बहुत सारा पैसा लेके इंडिया आ जाएगा। सिर्फ पहले तो एसएलआर आपको समझ में आना चाहिए। एसएलआर क्या था, वो 18% जो बैंक्स को रखना पड़ता है, क्या तो कैश में, क्या गोल्ड में, क्या गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में। तो अभी आरबीआई अगर जो एसएलआर 18% होता है उसको अगर 17.5 कर दे तो क्या इकोनॉमी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी अचानक से? क्या फॉरेन प्लेयर्स इंडिया में आके बहुत सारा इन्वेस्टमेंट कर देंगे? या शेड्यूल कमर्शियल बैंक्स में कट देयर लेंडिंग रेट्स, क्या जो कमर्शियल बैंक्स है जो जिनको ये 18 की जगह 17.5 रखना पड़ रहा है, वो क्या अपनी जो लेंडिंग रेट्स है जो दूसरे बिजनेसेस को लोन देते थे उसकी रेट को कम करेंगे? या it may drastically liquid reduce the liquidity in the banking system, इससे बैंकिंग सिस्टम के में बहुत ज़्यादा लिक्विडिटी कम हो जाएगी।
पहली बात तो लिक्विडिटी तो कम होगी नहीं, बढ़ेगी ना। अब आपने क्या किया कि आरबीआई ने क्या किया, अठारह परसेंट उनको रखना पड़ा था, अब सत्रह पॉइंट पाँच ही रखना पड़ रहा है, तो फाइव पॉइंट फाइव परसेंट ज़्यादा रह गया ना, मार्केट में ज़्यादा पैसा जाएगा। पहले उनको अठारह परसेंट साइड में रख देना पड़ रहा था, तो डी तो होगा नहीं। इंडिया की जीडीपी इंक्रीज हो जाएगी सिर्फ पचास बेसिस पॉइंट से, पचास परसेंट नहीं हो, पॉइंट फाइव परसेंट है, तो ये भी गलत है। तो आंसर इज सी है इसका, क्योंकि जब बैंक्स को अठारह परसेंट रखना पड़ रहा था, अभी सत्रह पॉइंट पाँच ही परसेंट अलग अलग से रखना पड़ रहा है, तो ऑब्वियसली उनको थोड़ा मार्जिन मिल जाएगा और आराम से देने का लोन्स वगैरह, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज 2015 का क्वेश्चन है यूपीएससी आईएएस का, कि Indian Economy में इनमें से मॉनेटरी पॉलिसी के कौन-कौन से कंपोनेंट्स हैं? Bank rate, open market operations, public डेब्ट और पब्लिक रेवेन्यूज। तो क्या पहला है सिर्फ, पहला और दूसरा है, दूसरा तीसरा और चौथा है, या वन टू वन थ्री फोर है? एट्थ क्वेश्चन, देखिए आप सारे यूपीएससी वाले क्वेश्चंस भी आराम से जवाब दे पा रहे हो ना, इतना ही चाहिए और कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा करने की जरूरत नहीं, इतने में आपके क्वेश्चंस निकल जाएंगे। मॉनेटरी पॉलिसी में ओपन मार्केट ऑपरेशन भी आता है, बैंक रेट भी आती है। Next question is ninth question, what will be the impact on cash reserves, एक तरह से कैश ही है, of commercial banks if RBI conduct a sale of securities. अगर मा-, अगर आरबीआई सिक्योरिटीज को बेचता है तो कैश पे क्या प्रभाव पड़ेगा, बैंक्स का कैश पे क्या प्रभाव पड़ेगा, क्या कैश कम हो जाएगा? कैश मतलब लिक्विडिटी सोचो यार, है ना, क्या लिक्विडिटी कम हो जाएगी, क्या लिक्विडिटी बढ़ जाएगी, लिक्विडिटी, लिक्विडिटी कांस्टेंट रहेगी, या देखो आप बिना सोचे समझे आंसर मत दो, है ना। देखो सोचो ना इस चीज़ को, आरबीआई है, आरबीआई अगर सिक्योरिटीज़ को बेचेगा तो जब वो बेचेगा तो वो तो सिर्फ मार्केट में क्या दे रहा है, कागज़ के पन्ने दे रहा है, उसकी जगह वो क्या लेगा, पैसा लेगा। तो मार्केट से उसने पैसा को वो क्या कर रहा है, खींच रहा है आरबीआई। तो आरबीआई के पास पैसा चल जाएगा, पर मार्केट में क्या हो जाएगा, पैसे की कमी हो जाएगी, तो कैश कम रहेगा, लिक्विडिटी कम होगी, ठीक है, तो इट डिक्रीजेस। थोड़ा थोड़ा दिमाग लगाना, आप लोग एक दो बार और पढ़ोगे ना तो चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। Tenth question is RBI on behalf of the government issue MSS bonds. MSS का नाम पता है आपको, market stabilisation scheme bonds, to mop up extra liquidity from the market. Extra liquidity को मार्केट से हटाना है उसको, मतलब ज़्यादा पैसा मार्केट में उसको हटाना। This is same as open market operation में भी सेम करता है वो, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को बेचता है और पैसे को निकालता है, पर इन दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस है, वो डिफरेंस बताना आपको।
Money is not raise by MSS bonds, ये ये डिफरेंस है ओपन मार्केट ऑपरेशन या एमएसएस में। Money raise from the market by MSS bond is stored in government's normal account. फिर नेक्स्ट है money raise from the market by MSS bond is stored in separate account known as MSS account which can not be used for the normal government expenditure. या D none of the above. Answer is C. ये भी यूपीएससी में आए। आज सारे क्वेश्चंस आप आ, मतलब सरप्राइज करेंगे कि सारे सारे क्वेश्चंस थे one to ten, I think first और सेकंड को छोड़ के सारे क्वेश्चंस यूपीएससी सिविल सर्विसेज में पूछे हुए क्वेश्चंस हैं, ठीक है। तो और आप सब कर पाते हो, ठीक है। तो ये एक अच्छी चीज़ है, आप लोग जस्ट उसको एक बार रिवाइज करते रहना, नहीं तो थोड़े दिनों बाद में भूल जाओगे। Okay, thank you, thank you very much. आज की क्लास यहीं पे ख़त्म होती है। किसी को कोई डाउट है तो रुक के और पूछ सकता है ना।